हेलो दोस्तों, polytechnic Learning77 classes में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं कि आपको कौन सा कॉलेज और कौन सी branch मिलेगी अगर आप जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी किसी भी कैटेगरी से हैं और आपके मार्क्स, जैसे आप आपके मार्क्स, अब दोस्तों अगर आपके मार्क्स जीरो से हंड्रेड के बीच हैं या फिर हंड्रेड से टू हंड्रेड के बीच हैं या फिर टू हंड्रेड से थ्री हंड्रेड के बीच हैं, ठीक है ना। तो अगर आपके मार्क्स इन इनके बीच हैं तो आपको कौन सी branch मिल सकती है, ठीक है ना, इस सब के बारे में यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक एक पॉइंट्स को मैं आप अच्छे अच्छे से बात करूँगा। सो वीडियो को प्लीज़ आप पूरा और अच्छी तरीके से देखिए, क्योंकि इससे सभी पूरे कमेंट्स भरे पड़े हैं हर एक वीडियो में, सर कि मेरे सर मेरे फिफ्टी मार्क्स हैं, मुझे government college मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा, सर मेरे वन फिफ्टी मार्क्स हैं, ओ बी सी सी हूँ और मुझे इलेक्ट्रिकल मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा, सिविल मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा। तो उन सब के बारे में मैं यहाँ पर बात करूँगा। सो कंप्लीट इस वीडियो में बात करूँगा। सो वीडियो प्लीज़ लंबा भी हो सकता है थोड़ा सा, सो वीडियो पेशेंस बनाकर देखिएगा, यहाँ पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी, ठीक है ना। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले देख लीजिए कि अगर आपको government college चाहिए, ठीक है ना, सबसे पहले यहाँ पर कुछ पॉइंट्स समझ लीजिए कि अगर दोस्तों आपको government college चाहिए तो आपको सिविल में कितने, सिविल में 150 मार्क्स होने चाहिए, इलेक्ट्रिकल में एटलीस्ट आपको 125 होने चाहिए और मैकेनिकल में 100, इसी तरीके से कंप्यूटर में 90 मार्क्स एटलीस्ट होने चाहिए, ठीक है ना। इतने में आपका कहीं ना कहीं किसी ना किसी कॉलेज में, government college में आपका एडमिशन हो जाएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, एक एक यहाँ पर कैटेगरी को लूँगा, एक एक नंबर के साथ बात करूँगा। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि जनरल कैटेगरी की, ठीक है ना। जनरल कैटेगरी में अगर आपके मार्क्स दोस्तों जीरो से सौ के बीच हैं, ठीक है ना, अगर इनके बीच हैं दोस्तों तो आप इतना समझ लीजिए कि आपको मैकेनिकल हो, मैकेनिकल के तो थोड़े बहुत चांसेस हो भी सकते हैं, ठीक है ना, दो से चार परसेंट। अदरवाइज इलेक्ट्रिकल सिविल के जो चांसेस हैं और government college में, तो यहाँ पर बिल्कुल उम्मीद छोड़ दीजिए कि आपको मिल जाएगा। अगर दोस्तों आप ओबीसी से हैं, ठीक है ना, ओबीसी से हैं तो फिर आपको चांसेस हैं कि आपको कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है ना। अगर आपके ओबीसी से हैं और आपके मार्क्स जीरो से हंड्रेड के बीच, यानी से जीरो से सौ के बीच हैं, तो दोस्तों आपको मैकेनिकल को तो कंफर्म मिल जाएगा, government college मैकेनिकल मिल जाएगा, इसमें आपको बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। लेकिन आप चाहते हैं कि मुझे टॉप का कॉलेज मिले और फिर मुझे सिविल branch मिल जाए, ऐसा कुछ मिल जाए, तो दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, ऐसा आपको कुछ नहीं मिलेगा। अगर आपको कोई ऐसे बहका रहा है तो फिर दोस्तों वो फिर आपको बहका रहा होगा, ठीक है ना। बात करते हैं मैं इसी तरीके से एसटी की, एससी एसटी की, तो दोस्तों एससी एसटी में भी अगर आप जीरो से सौ के बीच हैं तो आपको सिविल के तो उतने चांस नहीं, लेकिन हाँ आपके मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल मिल सकता है। मैकेनिकल तो आपको कंफर्म मिल जाएगा, इलेक्ट्रिकल आपके लक के ऊपर डिपेंड करता है, या फिर अभी जब रिजल्ट आ जाए तो रैंक के हिसाब से भी डिपेंड करेगी कि आपको कॉलेज मिलेगा कि नहीं मिलेगा। लेकिन हाँ ये भी है दोस्तों कि आपके जब आप वैसे तो तीन counselling के लिए अभी बोला गया है, तो तीन counselling तक आपको कोई ना कोई कॉलेज डेफिनेटली मिल जाएगा, ठीक है ना। तो मैंने यहाँ पर जनरल, ओबीसी और एससी एसटी अगर आप जीरो से सौ के बीच हैं तो मैंने ये सारे के सारे बात कर ली है, ठीक है ना, बात बता दी है कि इस तरीके से आपको कॉलेज मिल जाएगा। तो सारे डाउट्स तो आपको, अगर आपके मार्क्स जीरो से सौ नंबर के बीच हैं तो आपको सारे डाउट्स कंफर्म हो गए होंगे, ठीक है ना। अब बात करते हैं दोस्तों, अगर आपके मार्क्स, अगर आपके मार्क्स नंबर, अगर आपके मार्क्स सौ से दो सौ के बीच हैं, किसके सौ से 200 के बीच हैं, तो पहले हम लोग बात करते हैं जनरल की। देखिए दो, देखिए दोस्तों, अगर आप जनरल के हैं तो देखिए टॉप कॉलेजों में तो आपको top branch नहीं मिलेगी, इतना कंफर्म है। आपको मैकेनिकल है, कंप्यूटर साइंस, इनके तो चांसेस हो सकते हैं, लेकिन जो लखनऊ polytechnic है, जैसे government polytechnic लखनऊ है, जीबी पंत है, या फिर कानपुर की polytechnic है, इन सब में आपको चांसेस नहीं है कि आपको टॉप मिल जाए। इलेक्ट्रिकल, सिविल ऐसा कुछ भी नहीं आपको मिल पाएगा अगर आप ए, से उसे हैं जनरल कास्ट से। इसी तरीके से सेम ओबीसी का भी है, अगर ओबीसी में भी आपके 100 से 200 के बीच मार्क्स हैं तो आपको दोस्तों लखनऊ और कानपुर में कोई भी कॉलेज नहीं मिलेगा, मतलब top branch नहीं मिलेगी आपको सिविल, लेकिन हाँ दूसरी मैकेनिकल वगैरह मिल सकती है, ठीक है। लेकिन हाँ ये कहें कि आप अगर आप 100 से 200 के बीच हैं, अगर आप चाहते हैं कि कहीं पर भी आपको केवल मतलब इलेक्ट्रिकल, सिविल, मैकेनिकल और government college मिल जाए तो डेफिनेटली दोस्तों आपको मिल जाएगा। बस आपको counselling सही से करवानी होगी। counselling के लिए प्लीज़ आप हमारे चैनल को डेली और अच्छी तरीके से विजिट करिए। यहाँ पर हर एक पॉइंट को मैं हर एक वीडियो पे कोई ना कोई इंपॉर्टेंट चीज़ जरूर बताता हूँ, ठीक है। एस सी एस टी के लिए बात करें तो एस सी एस टी का दोस्तों 100 से 200 के बीच आराम से मिल जाएगा, यानी कि 200 के अराउंड आके अगर आपके नंबर हैं तो आपको टॉप कॉलेज में top branch मिल जाएगी अगर आप एस सी या एस टी से हैं, ठीक है ना। इस बात को आराम से याद रखिएगा। लेकिन हाँ समझिए कि आपके 100 या फिर 150 नंबर के अराउंड है तो आपको डाउट रहता है। लेकिन अगर हाँ ये भी याद रखिए कि अगर आप गर्ल्स हैं तो फिर गर्ल्स के लिए भी तो गर्ल्स के लिए तो बहुत कम मेरिट जाती है। दो अगर आप, आप जनरल भी गर्ल्स हैं, ठीक है ना, किसी से भी अगर आप सौ से दो सौ के दो सौ के अराउंड आपके मार्क्स हैं, यानी कि 170 के ऊपर ही हैं आपके मार्क्स, तो आप डेफिनेटली टॉप कॉलेज में आपको top branch यानी कि सिविल, इलेक्ट्रिकल वगैरह आपको जैसे लखनऊ polytechnic, कानपुर polytechnic में आराम से मिल जाएगा, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। अब बात करते हैं दोस्तों, अगर आपके नंबर अगर आपके नंबर 200 से 300 के बीच हैं, किसके दोस्तों, अगर आपके नंबर 200 से 300 के बीच हैं, इस बात को समझ लीजिए थोड़ा सा, अगर आपके नंबर 200 से 300 के बीच हैं, ठीक है ना, तो दोस्तों इतना समझ लीजिए कि जैसे आपको टॉप कॉलेजों में अगर आप जनरल के हैं तो आपको टॉप कॉलेजों में तो देखिए दोस्तों बहुत कम चांस रहता है, लेकिन लड़कियों का मिल जाएगा। लेकिन इस बार जैसे बताया जा रहा है कि मतलब काफ़ी कम बच्चों ने मतलब काफ़ी बच्चों ने एग्जाम छोड़ा है, काफ़ी कम बच्चों ने एग्जाम दिए हैं, तो हो सकता है आपका कि आपको कॉलेज मिल जाए। लेकिन आप इतना भी समझ लीजिए कि दो सौ से तीन सौ के बीच भी आपको, आप जनरल से हैं तो आपको टॉप कॉलेज में top branch जैसे सिविल और इलेक्ट्रिकल वगैरह नहीं मिल पाएगी, लेकिन कंप्यूटर साइंस वगैरह है, आईटी वगैरह है, ये सब आपको मिल जाएगी, इसमें आपको कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ओबीसी से हैं तो देखिए दोस्तों ओबीसी में तो है, तो ओबीसी में अगर आपके 300 यानी कि 300 के अराउंड नंबर यानी कि लगभग 300 नंबर से 2-4 नंबर ऊपर नीचे है, कम है, तो फिर आपको मिल जाएगा टॉप कॉलेजों में top branch. लेकिन फिर भी आप बहुत ज़्यादा एक्सेप्ट सिविल की मत करिएगा कानपुर और लखनऊ पे, ठीक है ना। बाकी यहाँ किसी न किसी कॉलेज में आपका डेफिनेटली आपको government college में आराम से मिल जाएगा, 200 से 300 के बीच नंबर है आपके, ठीक है ना। इसके बाद बात करते हैं एस सी एस टी के, तो एस सी एस टी में दोस्तों अगर आपके नंबर 200 से 300 के बीच हैं तो आपको टॉप कॉलेजों में top branch आराम से मिल जाएगी, चाहे लखनऊ polytechnic की बात करें चाहे आप कानपुर polytechnic की बात करें। तो ये मैंने सारे के सारे कैटेगरी वाइज भी बता दिया अच्छे से। अगर फिर भी कोई आपको डाउट हो तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट्स करके बताइएगा कि कितने मतलब कौन सी आपकी मतलब कि किस ब्रांच में या फिर कौन से कॉलेज में। दोस्तों अब आप सभी लोग थोड़ी सी ये बताइए कि आप आप किस किन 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 कॉलेजों के बारे में चाहते हैं कि सर जैसे बाराबंकी में है, गोंडा में है, गाज़ियाबाद में, मुरादाबाद में, तो आप कहाँ कहाँ पर चाहते हैं कि सर मुझे इस कॉलेज के बारे में यहाँ पर कितने नंबर पे या फिर इस कॉलेज के बारे में बता दीजिए। तो जैसे आपके कमेंट्स आएंगे उसी प्रॉपर मैं एक कॉलेज के बारे में डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। सो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी लोग कमेंट्स करिएगा। दोस्तों अगर आप न्यू हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है ना। यहाँ आपको पॉलिटेक्निक से जुड़ी हर एक जानकारी मिलती मिलती रहेगी और मिल भी रही है। यहाँ पर आपको counselling से संबंधित किस तरीके से counselling करवानी, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, कौन से नेट वेरिफिकेशन किसका लगेगा, गैप सर्टिफिकेट किसका बनवाना है, सारे का सारे important top college, top branch, इन सब के बारे में अच्छे से वीडियो आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ। सो वीडियो अगर आप न्यू हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कर, करें, ठीक है ना। और जिस भी जो भी आपको डाउट हो तो दोस्तों आप मुझे कमेंट्स में भी बता सकते हैं और मुझे मेरे Instagram से भी जुड़कर भी मुझे मैसेज कर सकते हैं, क्योंकि कमेंट्स में कभी-कभी रिप्लाई करना उतना पॉसिबल नहीं हो पाता है बहुत ज़्यादा, लेकिन आप Instagram से जुड़ जाएंगे तो वहाँ से आपको बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि डायरेक्टली वहाँ पर आपको जो भी जैसे भी क्वेश्चन है आप पूछ सकते हैं, ठीक है ना दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद और इसी तरीके की आपको इंपॉर्टेंट वीडियो आपको मिलती रहेंगी। Thank you दोस्तों।